विद्ट नमस्कार मित्र आपका दोस्त और हुर संदीक कुमार सर्मा तक्नीक मित्रों के साथ यूटूब चैनल में अर्थात टेक्नोविट प्रेंच यूटूब चैनल में और बताये मित्रों आपकेसे है तो सब्सक्राइब किया था कि यूट्स हम लोग ने एक्सल को समारे पास सामने एक्सल है एक्सल देखिये मित्रों दरसल एक्सल क्या है एक ऐसी चीजे एसा वेविन प्रकार से टेबल और कॉलम्स के इसाबसे खाहिए अलग अलग तरीके से बना सकते है चाहे वे हम किसी की यहां पर जो एक्सेल का जो सिस्टम है यह थोड़ा परिवर्तित है पहले एक्सल सीधा खुल जाता था लेकिन आजकल अब यहां पर देखिए खूब सारे ऑप्शन यहां पर पहले से बन गए काफी सारे हमें सुविधाय कर दिये इन्होंने देखिए देखिए सबसे ब्लैंक वर्क बुक हैं यहां पर इसे क्लिक करते हैं हमारी वर्कशिट खुल जाएगी देखिए यहां पर अलग अलग चोटी चोटी डिब्बे बने हुए जिसके अंदर आपना कंटेंट लिख सकते हैं चलिए हम इसको एक बार बैक कर देते हैं अब हम एकçल पर जाते हैं वापस से यह मैंने आपको बताया कि इसके और और क्या-क्या उप्शन हो देखे ए Excel को फिर से खोलते हैं, Excel को उमने फिर से खोल लिया, अगला है Welcome to Excel, इस पे Welcome दिया होगा है, Welcome Note Excel का, इस पे Enter करते हैं, तो हम यहाँ पर, Welcome to Excel, Welcome to Excel, Create button, Welcome to Excel, Create button, इस पे Click करते हैं हमारा, जो है Focus Create पे चला जाएगा, Enter करते हैं, Welcome to Excel, Excel, Start Table, Welcome to the Tour. Instructions for Screen Readers, Injust, 10, Steps, Comma, You'll be up and running with Excel, Comma, The World's Most Popular Spreadsheet App. There are, 11, More Sheets in this Tour. The Instructions for Each Sheet Start in Cell A, 1, ठीक है, यहाँ पर Screen Reader के लिए कुछ Option दिये गए हैं, तो आप इसको देख सकते हो, Take a Tour, Adjust, Steps, Comma, Go Back to Tap, अगर आपको उपर जाना तो, Control plus Home दबाना है, आपको इस सब बता रहे हैं, देखिए, आपर बहुत सारी Commands दी गई है, A, 5, A, 6, A, 7, A, A, B, A, यहाँ परी टेबल्स भी बढ़ी हुए है, तो बहुत अच्छे से आप यहाँ पर सीख सेते, Money and Excel, इसको एंटर करते हैं, क्या है, इसमें देख लेते हैं, अबन, यहाँ पर Create Button लिखा है, तो इसके विशे में कोई जानकारी इसमें बताई नहीं नहीं होने, लेकिन चलिए अबन, एंटर करते हैं, इसमें पर, जलो इसको बाद में देखेंगे, Drop-Down Tutorial, यहाँ पर भी एक टुटोरियल दिया गया, इसमें पर Space दिशी दबाता हूँ है, एक सेकेंड, पर तीक्षा करें थोड़ा, तो मित्रो, इसके बाद है, देखिए, Drop-Formula Tutorial है यहाँ पर, Power Query Tutorial है, Table Tutorial, तो इस प्रकास से कुछ टुटोरियल से यहाँ पर दिये गया है, हमें एक काम करना है, Plank Workbook, इस पर जैसे हम क्लिक करते हैं, Enter कर देते हैं, यहाँ पर क्लिक करते हैं, हमारे साबने एक Plank Worksheet खुल जाती है, जिसके अंदर Tables और Row Columns दिये गया है, Tables, Row Columns क्या होते हैं, उस विशे में आपन बात करेंगे, अब यहाँ पर Option को देख लेते हैं, एक बार फटा-फट से, Alt को दबाना पड़ेगा यहाँ पर, यहाँ पर Ribbon Tabs आगे हैं, तो आप एक बार Left की तरफ करेंगे, यहाँ पर कौन कोंसे Tab हैं मुटा देता हैं, आपको Home Tab है पहला, इसरा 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 पेज लेयाउट टैब, चोथा पॉर्मिलास टैब, फिर है Data Tab, Review Tab, View Tab, Help Tab, Selected All, यह सब ऑप्शन है, तो अब हम, Try Grouping, Header and Footer, Book, एक, तो यह सब उसके अंदर ऑप्शन है, तो आपको सब जागे होगे चीज़, अब हम, थोड़ा सा एक बार आपस देबादेंगे, अब हम लेफ्ट की तरफ एक बार एरो को करते हैं, आल्ट को दबाकर लेफ्ट की तरफ एरो करेंगे, यह फाइल टैब आ गया, अब यहाँ पर हम, अगर, टैब दबातें एक बार, तो विक एकसेस टूल बार यहाँ खुल जाती है, जिसके अंदर क्या होता है कि कुछ बटन्स दिये होते हैं, इन बटन्स की साहता से आप काफी सारे काम कर सकते हैं, तो यह आपर कोई कोई से बटन है, राइट एरो करेंगे, पहला है से बटन, उन्दू स्प्लिट बटन क्लाप्स, सेव बटन सेव, से डेड़, से आप रीडू कर सकते हैं, लेगिन अइवैललब बें से बोड़ा हैं, काम नहीं करना शुरू किया है, तो इस करके इसे बूल रहे हैं. आप यहां से तूल-बार को कस्टमाइज भी कर सकते हैं, तो यहां किसी भी आप आइकन को यहां से रिमूव भी कर सकते हैं और एड भी कर सकते हैं तो यहां से रिमूव और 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 रिमूव इसे चेक्ट है इसका अबलब यह इसमें एड है अगर आप उसको अंचेक्ट कर देंगे तो यह रिमूव हो सकता है email not checked email नहीं चेक करते हैं बार हमने email को इस पर इस पर सेट कर दिया आप मैं देखता हूं हुआ है के न हुआ है ribbon tab file ribbon tabs tab वब्ब्रिबं यहां पर आगया है हमने इमेल सेट कर लिया अगर हमें कुछ डिलीट करना यहां से तो बॉप कर देते हैं हमने रिमूव कर दिया अब आपको फिर से चेक करना हो तो अंडू रिफ्रेश ऑल्ट है तो अब यहाँ पर एक कमांड लगाते हैं अपन अल्ट प्लस बन से रिडू बोल रहा है यहां से रिडू बोल रहा है फिर देखते है रिडू जिस बटर पे रिडू यह बागी आप पनकून कारस्ट तो हमारा अएंग कर सकते हैं तो यहां से कर सकते हैं के तो समझ गए आप यह एक शॉटक्र टूल बार है इससे आप अपना काम और भी आसाल कर सकते हैं लेकिन इसका शॉटकट भी है तो हम जादा तर लोग शॉटकट ही यूज करते हैं Ctrl-Z से मतलब यूनो जो है उसे undo करना या Ctrl-Y से उसे redo करना या मतलब जिसे save करना Ctrl-Z से आपको सब को बता हैं लोग माउस से इसको यूज करते हैं तूल बार जानतर माउस वालो के काम आती है यह माउस वाले फाइल से भी ऑप्शन देख लेते हैं चलिए यह हमारा file tab है तो इसमें क्या-क्या option है में देख लेते हैं अपन पर फाइल लिस्ट जो हमने यह हमने देखा जो लिस्ट ब्लांक वर देख सकते हो इसके अलावा file list new new alt new आप यहां से new बना सकते हो open open alt open कोई नया document आपको खूलना हो तो open कर सकते हो info info alt यहां पर info प्राप्ट कर सकते हैं save save alt where you can save as save as history unavailable History unavailable कोई history आप उपलब देखने हैं आप print भी यहां से कर सकते हैं share share altzugeinté dessus कोणा है export export alt depos परद भी यहां से किया सकता है, स्कॉर्ट मतलब जैसे अपने सेव किया, तो हमने जैसे तो जैसा कि हमने अभी देखा यहां पर, कि इस तरह से हम एक्सल पर काम कर सकते हैं, मतलब अपने एक पहला थोड़ा सा इसका ओवर लुक देखा इसको बोलते क्या बोलते हैं इंटरफेस देखा कि इस तरह का हमारा यह नए वाला जो है एक्सल है तो इसके विशे में अब कल जो टुटोरियल आएगा तो उस पर हम आगे बात करेंगे मैंने आपको आज यह बत की है उसके बाद सेव करना तो आपको पता ही है invol Literale से सेव करते हैं आपको बहुत असान नहीं बताने की कोई इतनी आफशक्तार है नहीं लेकिन फिर भी हम इसमें बात करेंगे अच्छे से अभाव замечation कैसे तयार करते आउट ओट कैसे तयार सारे तो मित्रो में मुझे आपसे यह उमीद है कि आप इस वीडियो को जुरूर साजा करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका दो संदीप शर्मा तक्नीक मित्रो के साथ अथा टेक्नुक विद्ट प्रेंड में। झाल प्रेंगे।